ये है लॉजिटेक का मल्टी डिवाइस कीबोर्ड, मतलब iPad, फ़ोन, पीसी तीनों के बीच में शिफ्ट कर सकते हो एक ही कीबोर्ड से।
बॉक्स का साइज सच में काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज है, यहाँ पे खोल लेते हैं और अंदर में हमें कीबोर्ड मिल जाता है, पेपर वर्क। यहाँ पे मैंने इसका व्हाइट वाला कलर लिया है और यहाँ पे आपको हल्का सा ड्यूअल टोन देखने को मिलता है, पीछे में काइंड ऑफ ब्लूइश सा कलर और इधर का ये एरिया ग्रे है।
ओवरऑल इस कीबोर्ड का डिजाइन एस्थेटिक काफी सटल और मिनिमल सा है।
बैक साइड के बटन को ऑन करने के बाद में आपको यहाँ पे पेयर करने के लिए दो बटन देखने को मिल जाती है। राइट साइड की बटन iPad और आईफोन के लिए और लेफ्ट साइड की पीसी और एंड्रॉइड के लिए।
और एक रेगुलर कीबोर्ड के मुकाबले टेबल पे सच में काफी कम जगह लेगा और काफी आसानी से आपके सेटअप के ऊपर में आ जाएगा।
और लेफ्ट साइड में आपको ये नॉब मिल जाता है जिससे आप आपके तीनों डिवाइसेस के बीच में शिफ्ट कर सकते हैं। सेकंड नंबर पे मैंने iPad को सेटअप करके रखा है और अभी इस पे थ्री पे करते ही मेरे फोन के बीच में मैं शिफ्ट हो जाऊंगा। एंड ओवरऑल फोन और iPad के बीच में काफी फास्टली शिफ्ट हो जाता है, पेयरिंग में ज्यादा टाइम नहीं लगता। और इधर में आपको एक रबराइज्ड होल्डर मिल जाता है, स्पेशली ये iPad वगैरह के लिए काफी अच्छा है, बट इवन आप चाहे तो यहाँ पे आपका फोन भी रख सकते हैं इस तरह से। एंड इसके अंदर में आपको ये सिलिकॉन का पूरा मटेरियल देखने को मिलता है, तो ज्यादा स्क्रैचेस वगैरह भी नहीं आएगी।
और यहाँ पे मेरा जो ये 12.9 इंच वाला iPad है वो इसके अंदर में लैंडस्केप फॉर्म में नहीं घुस रहा था क्योंकि इसकी ब्रेड्थ उतनी ज़्यादा नहीं है कीबोर्ड, तो इसी कारण से मुझे इसे वर्टिकली रखना पड़ रहा था। एंड I don't know, इतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है वर्टिकली रखने में, तो मैं इसे फिलहाल मेरे कवर वाले स्टैंड पे ही यूज़ करूंगा अलग से रख के। But 11 inch iPad Pro, iPad Air सब लैंडस्केप में आसानी से इसमें फिट हो जाएंगे।
इवन इधर में स्पेशल फंक्शन कीज भी मिलती है जो स्पेशली टैबलेट एंड फोन वगैरह के लिए काफी काम की है, जहाँ पे F1 दबाने से होम स्क्रीन आ जाती है, टू दबाने पे एंड्रॉइड में रिसेंट ऐप खुलता है, iPad के अंदर होम बटन को दो बार दबाना पड़ता है, F3 पता नहीं किस चीज की है बट F4 से आप बैक जा सकते हैं, F5 से सर्च, इवन इधर में मीडिया प्ले पॉज नेक्स्ट वगैरह करने के लिए कंट्रोल है, इवन वॉल्यूम वगैरह भी म्यूट कर सकते हो, कम ज्यादा कर सकते हो यही से।
अब जहाँ तक बात है टाइपिंग एक्सपीरियंस की, तो कीज काफ़ी टैक्टाइल थी एंड इवन काफ़ी मुझे सिमिलर लगी एक रेगुलर कीबोर्ड के मुकाबले, बट मुझे थोड़ा टाइम लगा इनके सर्कुलर शेप को अडेप्ट करने के लिए। और की कैप्स का साइज मुझे थोड़ा सा छोटा लगा मेरे पुराने कीबोर्ड के मुकाबले, बट हाँ थोड़ा यूज़ करने के बाद में कीबोर्ड टाइप करने में काफ़ी अच्छा लग रहा था, की ट्रैवल वगैरह भी काफ़ी अच्छा था, इवन आप साउंड भी सुन सकते हैं, काफ़ी सेटिस्फाइंग सा है। इस कीबोर्ड के नीचे में चारों साइड में रबर की टिप्स देखने को मिलती है जिससे टेबल के ऊपर में फर्मली बैठेगा। चीज़ मैंने देखी कि यहाँ पे हाइट एडजस्ट करने के लिए स्पेशली इंक्लिनेशन वाले इसमें को कोई भी स्टैंड नहीं मिलता जैसे रेगुलर कीबोर्ड्स में आता है, बट हाँ इस कीबोर्ड का डिजाइन ऑलरेडी काइंड ऑफ इंक्लाइन सा है तो उसकी इतनी जरूरत भी नहीं पड़ेगी। पर्सनली कीबोर्ड जिनके पास में iPad है उनके लिए काफी सेंस बनाता है लेने में, जिनको पच्चीस तीस हजार नहीं देने मैजिक कीबोर्ड के लिए। इवन मेरे यूजेज में मैं इसे iPad के साथ साथ मेरे पीसी के साथ में भी यूज कर रहा था, बस मैं एक ही कीबोर्ड मेरे टेबल पे रख के आराम से नॉब के थ्रू दोनों के बीच में शिफ्ट कर पा रहा था एंड इस कारण से काफी स्पेस भी बच रही थी मेरे टेबल के ऊपर में। ऑल्दो इसमें 12.9 इंच वाला iPad मेरा फिट तो नहीं हुआ, बट स्टिल मुझे इसका व्हाइट एंड ग्रे एस्थेटिक काफी अच्छा लगा एंड अगर कोई चाहे तो बस इसके डिजाइन एंड कलर के लिए ही इसे खरीद सकता है, तो उसके लिए आपको लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो बस यार इतना ही था इस वाले वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कर सकते हो और अगले वीडियो में मिलते हैं।